हेलो बच्चों, मैं आज आपको सर्कल की tangent से रिलेटेड एक क्वेश्चन बताना चाहूँगा जो कि इम्पोर्टेंट है परीक्षा के लिए। यहाँ पर ये जो PQ है, एक ये tangent है और आर ओ क्यू ये हमारी एक diameter है। आर एस टी ये एंगल टू को रिप्रेजेंट कर रहा है और आर ओ टी से होते हुए पी पर ज्वाइन कर रहा है, तो ये ओ पी क्यू ये एंगल वन को रिप्रेजेंट कर रहा है। हमें फाइंड करना है एंगल वन प्लस टू, तो इसका सोल्यूशन फॉलोइंग वे में होगा। एंगल आर एस टी बराबर एंगल आर ओ टी होगा, half angle R O T. Angle subtended at the centre double its remaining part of the circle. Theorem होती है नाइन्थ क्लास की, इंपॉर्टेंट थ्योरम है। तो ये जो है इसके हाफ के बराबर होगा। सॉल्व करेंगे, एंगल आर एस टी बराबर सिक्सटी फाइव डिग्री आ जाएगा। Angle R O T plus angle T O Q, ये रहा आर ओ टी, डायग्राम से जैसा कि क्लियर है, आर ओ टी और एंगल टी ओ क्यू मिल करके एक लाइन बना रहा है, तो ये लीनियर पेयर से हमारा हो गया, लीनियर पेयर से हो गया R O T plus angle T O Q बराबर वन एट्टी। तो आर ओ टी की वैल्यू थर्टी दी है, one hundred thirty degree plus T O Q बराबर वन एट्टी डिग्री, तो आ जाएगा टी ओ क्यू बराबर one thirty, one eighty minus one hundred thirty degree. तो जब हमने वैल्यू पुट किया तो टी ओ क्यू बराबर one eighty minus thirty degree, मतलब टी ओ क्यू बराबर आ गया फिफ्टी डिग्री। अब अगर हम बात करते हैं in the triangle T O Q की, in the triangle P O Q angle P plus P O Q plus O Q P बराबर one eighty, angle sum property of triangle. तो एंगल पी हमें एंगल वन दिया हुआ है, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। पी ओ क्यू जो कि हमने फाइंड किया था टी ओ क्यू के फॉर्म में, तो पी ओ क्यू और टी ओ क्यू एक ही एंगल है, तो फिफ्टी डिग्री पुट कर देंगे। और जो tangent होती है रेडियस के साथ नाइन्टी डिग्री परपेंडिकुलर होती है, तो ये नाइन्टी डिग्री हो जाएगा बराबर वन एट्टी। तो एंगल वन बराबर वन एट्टी माइनस इधर से नाइन्टी फिफ्टी जुड़ेगा वन फोर्टी, इधर आएगा माइनस हो जाएगा, एंगल वन बराबर forty degree. Angle one plus angle two की वैल्यू फाइंड करनी है, तो एंगल वन होगा हमारा फोर्टी और टू आएगा हमारा sixty five degree. Angle R S T बराबर सिक्सटी फाइव डिग्री, ये कि एंगल टू है, ये हमने वैल्यू पुट कर दिया तो आ गया हमारा angle one plus angle two बराबर वन हंड्रेड फाइव डिग्री। यही हमारा आंसर होगा। आशा करता हूँ कि आपकी वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।